बारिश की सुमय अक्सर बिजली कड़कने के आवाजे हम सभी को सुनाई देती हैं तब हम सब आपस में एक दूसरे से जरूर पूछते हैं कि भाई ये बिजली कैसे कड़कती है और बादलों से आवाजे कैसे आती है लेकिन जादतर किसी को इसका सही जवाब नहीं पता होता है ऐसे में बारिश खत्म होने के साथ ही हमारी ये जग्यासा भी खत्म हो जाती है और अगली बार फिर से हम यही सवाल पूछते हैं खेर आज हम आपको बताते हैं कि इसका कारण क्या है लेकिन उससे पहले ये समझते हैं कि बिजली चमकती क्यों है तस्वीर में दिख रहे इन शक्स का नाम है बेंजामिन फ्रांकलिन इन्होंने साल 1872 में पहली बार बादलों के बीच बिजली चमकने की सही वज़ा बताई थी इन्होंने ये बताया था कि बादलों में पानी के छोटे-छोटे कड़ होते हैं जो वायू की रगड की वज़ा से आवेशित हो जाते हैं कुछ बादलों पर पॉजिटिव चार्ज हो जाता है तो कुछ पर नेगेटिव चार्ज आस्मान में जब दोनों तरह के चार्ज वाले बादल एक दूसरे से टकराते हैं तो लाखो वोल्ट की बिजली उत्पन होती है कभी-कभी इस तरह उत्पन होने वाली बिजली इतनी अधिक हो जाती है कि धर्ति तक पहुंच जाती है इस घटना को बिजली करना कहा जाता है अब आते हैं बादलो की गरगराहट पर देखे जब आस्मान में बिजली पैदा होती है तो बादलो के बीच जो जगा रहती है वहाँ पर बिजली की धारा बेहने लगती है इससे बड़े पैमाने पर चमक उत्पन होती है जिसकी वज़से आस्मान में बादलो के बीच चमक नजर आती है बिजली की धारा बेहने की वज़से बहुत अधिक मात्रा में गर्मी पैदा होती है जिससे वायू फैलती है और इससे करोडो करो की आपस में टकर होती है इससे बादलो के बीच गड़गडाहट पैदा होती है जिसकी आवाजे धर्ती पर सुनाई देती है अब यहाँ एक सवाल और उठता है कि हमेशा बिजली के चमक के साथ ये आवाजे क्यों सुनाई देती है असल में बिजली के चमक और गड़गडाहट एक साथ होती है हाला कि बिजली के चमक पहले दिखाए देती है इसकी सबसे बड़ी वज़ा ये है कि प्रकाश की गती ध्वनी से बहुत जादा तेज होती है प्रकाश की गती 3,00,000 km प्रति सेकेंड होती है जबकि ध्वनी की गती 332 से 334 मीटर प्रती सेकेंड होती है अब आपको बताते हैं कि आज बारिश बिजली और चमक पर चरचा क्यों पर उससे पहले नजर कुछ खास आकडो पर साल 2022-23 में उत्तर प्रदेश के बावन जिलो में बिजली गिरने से करीब 300 लोगों की मौत हुई है वही साल 2023-24 में जुलाई महा तक 36 जिलो में 174 लोगों की जान बिजली गिरने के कारण गई है कुछ समय पहले जहाँ यूपी के सोनभधर जैसे जिलो में बिजली गिरने से सबसे जादा मौत होती थी वही अब गाजेपूर इससे सबसे जादा प्रभावित है लेकिन सरकार ने अब इस समस्या को हल करने का रास्ता खोज लिया है दिसल प्रदेश की योगे सरकार अब इस समस्या का हल निकालते हुए उचे बिल्डिंगों पर लाइटनिंग अरेस्टर या लाइटनिंग रॉड लगाने जा रही है जो खराब मौसम में आसमाने बिजली को अकरशित कर उसे सीधे जमीन में पहुँचा देगी इस सना के बल लोगों के जान बचाए जा सकेगी बलकि बिजली गिरने से होने वाले अन्य नुकसान को भी रोका जा सकेगा तो क्या है ये लाइटनिंग अरेस्टर और ये कैसे काम करेगा आईए समझते हैं एक lightning arrester या lightning conductor एक धातू की rod होती है जो किसी उचे structure पर लगाई जाती है इसका उदेश उस structure को बिजली के हमले से बचाना होता है यदि बिजली किसी चीज से टकराती है तो ये सीधे rod पर हमला करेगी और संरचना से गुजरने के बजाए ये rod उसे एक तार के माध्यम से जमी अब जानते हैं कि ये काम कैसे करता है जब कई बिजली केती है तो ये एक बड़ा विद्यूत चुम्बकी शेत्र बनाती है जो पास की प्रवा किये सामगरी यानि कंजक्टिब मटेरियल जैसे बिजली के तारो और पाइपलाइन में हाई वोल्टेज को प्रेरित कर सकती है ये हाई वोल्टेज किसी भी छीज को नुकसान पहुचा सकता है और संभावित रूप से अंदर और आसपास उपस्तित लोगों को भी नुकसान पहुचा सकता है एक लाइटनिंग अरेश्टर यार लाइटनिंग रॉड बिजली के प्रवा को किसी स्ट्रक्चर से दूर और जमीन में कम प्रतिरोध पद्प्रदान करती है। ये खराब मौसम में बिजली गिरने से होने वाले मुकसान को रोकने में मदद करती है। आज इस वीडियो में इतना ही, हम फिर मिलेंगे कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप देखते रहें ये बाते यूपी के।